आज हम गाजर का हलवा बनाएंगे कुछ खास टिप्स और ट्रिक्स के साथ, जिससे कि इसको बनाने में मेहनत भी कम लगेगी और स्वादिष्ट बनेगा पहले से अधिक और पहले से अधिक हेल्दी और कम खर्चे में बनके तैयार होगा। तो कैसे बनाया मैंने देखते हैं। मैंने पानी को बॉईल कर लिया था, उसके बाद गैस बंद कर दी। गैस बंद करने के बाद मैंने छीले हुए गाजर इसमें डाले हैं और इसको डुबोए रहना है तब तक जब तक कि ये पानी हमारा इतना ठंडा नहीं हो जाए कि हमारे हाथ इसमें जले ना। अब ये पानी ठंडा हो गया है, अब हम जो गाजर हैं उनको निकाल देंगे। ये वाला स्टेप हमने इसलिए किया क्योंकि ये गाजर, जब हम कच्चे गाजर से हलवा बनाते हैं तो कच्चे गाजर काफ़ी हार्ड होते हैं, उनको कद्दूकस करना थोड़ा मुश्किल होता है। इसलिए यदि हम गर्म पानी में, खौलते हुए पानी में गाजर डाल के उसको कुछ देर रहने दें और फिर निकालें तो वो सॉफ्ट हो जाते हैं। अभी आप देखेंगे जब हम इसको ग्रेट करेंगे तो ये आसानी से हो जाएंगे क्योंकि ये सॉफ्ट हो चुके हैं, ये पके नहीं हैं, सॉफ्ट हो गए हैं। हमने इसको जो ग्रेटर की मोटी वाली साइड है वहाँ से ग्रेट करना है, क्योंकि इसका हलवा ही बनाना है हमने। बारीक वाली साइड से करेंगे तो काफ़ी टाइम लगेगा, इसलिए मोटी वाली साइड से करेंगे तो सही रहेगा। तो मोटी वाली साइड से आप देख रहे होंगे आसानी से ये ग्रेट हो जा रहा है, इसमें ज़्यादा मेहनत नहीं लग रही है। तो इस तरह से आप काफ़ी अधिक संख्या में भी यदि आपको गाजर को कद्दूकस करना है तो ये तरीके से आप करिए, आपकी, आपको कम मेहनत लगेगी। और उसके बाद हमने करना है ये कि एक मोटे तले का हमने बर्तन लेना है, उसमें एक टेबल स्पून हम घी डाल देंगे। घी डालने के बाद अपना जो कद्दूकस किया हुआ गाजर है वो इसमें डालेंगे। अभी हमने तेज़ आंच करी हुई है क्योंकि गाजर डालने से जो टेम्परेचर है वो थोड़ा सा कम हो जाएगा, इसलिए तेज़ आंच करिए, थोड़ा सा इसको चला लेंगे। उसके बाद हम अपनी आंच को मीडियम में रखेंगे। अब लगातार आगे हम मीडियम फ्लेम पर ही इस हलवे को बनाएंगे, बीच बीच में लिड लगाएंगे और खोल के इसको चेक भी करते रहेंगे कि कहीं से नीचे से जल तो नहीं रहा है करके। तो इस तरह से हम बीच बीच में इसको चलाते रहेंगे। और अब हम इसमें डाल देंगे थोड़े से किशमिश, क्योंकि गाजर थोड़े से सॉफ्ट हो चुके हैं। किशमिश डाल देंगे और चलाएंगे। चलाने के बाद फिर से इसमें लिड लगा देंगे हम, ताकि ये और अच्छे से पक जाएं। जब गाजर हमारे अच्छे से पक जाते हैं उसके बाद हम इसका लिड फिर से निकालेंगे। देखिए ये पक चुके हैं और थोड़े से कम भी हो गया है हमारा गाजर ग्रेट किया हुआ। अब हम इसको इस तरह से चलाएंगे और इसमें डाल देंगे गुड़। ये दूसरी खासियत है कि हम इसको गुड़ के साथ बना रहे, चीनी हम इस्तेमाल नहीं कर रहे हैं, जिससे कि ये पहले से और अधिक हेल्दी हो जाएगा। क्योंकि विंटर में ही हम लोग गाजर का हलवा बनाते हैं। विंटर गुड़ जो है विंटर के लिए काफ़ी ज़्यादा फ़ायदेमंद होता है, इसलिए गुड़ वाला गाजर का हलवा है ये। ये हेल्दी भी है और टेस्टी भी होगा। ऐसा नहीं कि हम इसमें और हम इसमें कोई भी जो डेयरी प्रोडक्ट्स होते हैं जैसे कि दूध, खोआ, माया, मावा या मिल्क पाउडर, ये सब कुछ भी नहीं डाल रहे वाले हैं।
तो ये ऐसा नहीं कि ये सब नहीं डाल रहे तो ये टेस्टी नहीं होगा, ये काफ़ी टेस्टी होता है हलवा। आप एक बार इस तरह से बना के देखिए। और अब हम इसको लगातार चला, चलाएंगे बीच बीच में और इस तरह से चला, चलाएंगे और इसको जो है जब ये इसमें क्योंकि गुड़ डालने से ये का थोड़ा लिक्विड ही हो गया है तो इसको थोड़ा और पका के पकाएंगे, हलवे की कंसिस्टेंसी तक इसको लेके आएंगे। देखिए बन चुका है हलवा, इसको हम सर्व करेंगे और ऊपर से इसको गार्निश कर देंगे अपने मनपसंद ड्राई फ्रूट्स के साथ। इस समय आप इसमें ड्राई फ्रूट्स भी डाल सकते हो, मैंने सिर्फ किशमिश डाले हैं, आप अपने मनपसंद के कोई और भी ड्राई फ्रूट्स इसमें डाल सकते हो। देखिए गार्निश करने के बाद ये काफ़ी खूबसूरत लग रहा है और काफ़ी हेल्दी है, टेस्टी है और कम बजट फ्रेंडली भी है। कम बजट में ये बनके तैयार हो गया है हलवा। आपको ये रेसिपी कैसी लगी कमेंट करके ज़रूर बताइएगा और ट्राई करिएगा आप एक बार अपने घर पर इस रेसिपी को। काफ़ी ज़्यादा स्वादिष्ट होती है ये, विंटर में कम खर्चे में बनने वाली स्वादिष्ट और हेल्दी रेसिपी है ये। आज के लिए इतना ही। Thanks for watching.